हेलो दोस्तों नमस्कार आज हम आगे हैं सिरिश्वाद कोड़ एक और नई ब्रांच महेश नगर मेर भाई साब यहाँ पे एक नमबर मिलते हैं गोलगप पे अगर आपने यहाँ पर कभी ट्राइ नहीं किया तो भाई जरूर आनार यह मैं आपको बता देता हूं और सिफिट यहाँ आपने रजिश्टर के करवाया है मतलब तो देख लो भाई साब इनके पास कही तरह के गोलगपते हैं और जो पानी है वह भाई साब बिल्कुल एकदम नेचुरल चीज़ें से बना हुआ मिलेगा अम्चुर की चटनी है अम्चुर की चटनी है और भाई कोई कलर न इनके सब्सक्टावा साब होगा और यह कुदगी बनाई हुई चटनी है मलग है अम लगवो है मसाले तो बाई इसका टेस्ट बहुत है नहीं इस पेसल देख के दॉने है यह भाई यह भी बिल्लकुल मदलब नेच्राल चीज तो आराम से मतलब अगर आप खाते हैं तो पूरा हैजेनिक तरीके से आपको खलाया जाएगा किसी भी तरीके की आप यहां पर नहीं देख पाएंगे और भाईसाब यह पूरा का पूरा इनका देख लिए आप अभी आलो टिके भी चालू करने वाले वाले वाईसा आपका नाम है रमेश मिसरा जी है और यह बाईसाब आपके भाई चलाते है उदर अधर वहां चोट यह वाले गॉलकपा सेंटर अहां पर अपल गया है आप जरूर एक बार आना चेक करना अभी तो इन्होंने नाम यह तलवार्य गार्टन के नांतुछ ज्रूर्ड एक बदा चेक करना और टेस्ट का तो में एक पर चेक करेंगे तब यह पको पता लगेगा की टेस्ट कैसा है मैं ने ट्राइब किया क्योंकि मैं जाता रहता हूँ आपको पता है मैं व्लॉक बनाता हूं तरे तरे की जा गए स्ट्रीट फूर्स पर और वाई स्वाद बोब अच्छा लगा देपाशी है दरी बल्ले और अभी अलू की टिक्या भी स्टार्ट करने वाले थोड़ा फड़ और यह मिट्टी का बरतन लिया है देखो भईया ने मिट्टी का बरतन लिया यह नहीं है कि बदलब पूरे तरीके ज़र आपको एकदम डेस की फिलिंग आने वाली है इंडियन जो होते है न अपना ना भी से लगा हूँ आपको हमारी दभी पतासी प्लाते है और यह देख आप यहां पर जरूर एक बार चेक करना कि रिस रॉद पूर पूर को नाम से बटने वाली आपको विलोग अच्छा लगा हो तो लाइक करना कमेंट करना सेयर करना और भाई एक बार जरूर आकर चेक करना और इस पेशल दभी देखो यह घरका बना हुआ दभी यह दो नही यह अपना जीरा मसला है यह अपना सारे स्टेट मसला है यह काला नमक अपना नमक नहीं नहीं है लाला नमक यह लृट्ट यह अपना यहां चाला नमक नाया है लो